पुश्कार बच्चियों मैं नेहा सैन नौ भार्ती परिवार में एक बाद फिर आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ और फिर से लेकर हाजिरों आपके लिए कक्षा आठ की पाठ्थे पुस्तक वसंत भाग तीन का पाठ पंद्रा सूर्दास के पद इससे पहले हम सुदामा चरत पढ़ चुके हैं जो नरतमदास जी की रचना है तो आज हम जो पढ़ने जारें सूर्दास के पद सूर्दास के पद पढ़ने से पहले हम सूर्दास जी के बारे में जान लेते हैं सूर्दास जी प्रकाश कहावत यह है कि कहा जाता है कि सूर सूर तुलसी ससी सूर सूर यानि सूर दास को सूर यानि सूर्य की उपाधी दी गई है सूर सूर तुलसी ससी यानि तुलसी दास जी को ओन है तुलसी दास जी को चंदरमा की उपाधी दी गई है उड़ुगन केशव दास जुगनु किसे कहा गया है केशवदास जी को जो रितिकाल के प्रवर्तक माने जाते हैं कई आचारों के अनुसार और अब के कवी खद्योत हैं यानि अब के जो कवी हैं वो क्या है खद्योत यानि की तारगण हैं जो इधर उधर प्रकाश करते रहते हैं यानि सूर्दास जी को अनुठी देन दी है जो इसके बारे हम आज भी पढ़ते हैं जैसा वर्णन उन्होंने राधा कृष्ण का किया है सूर्दास जी को उनके वातसले रस से भरे हुए वर्णन के बारे में जाना जाता है और राधा कृष्ण की भक्ती जो उन्होंने की थी उसके बारे में जान जाता है तो जान लेते हैं हम सूर्दास जी का परीचे कहा जाता है कि सूर्दास जी का जन्न 1478 इस्वी में रुनक्ता नामक गाउं में हुआ था और ये रुनक्ता गाउं का है मतुरा आगरा मार्ग में किनारे में इस्तित है ठीक है कुछ विद्वानों का मत यह है कि सूर का जन्व सीही नावक ग्राउं में एक निर्धन सारस्वत ब्रामण के घर में हुआ था वो बहुत विद्भान थे उनकी लोग आज भी चर्चा करते हैं मत्वरा के बीच गव घाट पर आकर रहने लगे थे कौन? सूर्दास जी सूर्दास के पितार रामदास जी भी गायक थे सूर्दास के जन्मांध होने के विशे में मत्वेद है क्यों है मत्वेद? क्योंकि सूर्दास जी जो प्रकती चितरन किया है वो कोई भी जन्मांध व्यक्ति नहीं कर सकता क्यों नहीं कर सकता क्यूंकि प्रक्रति का जो सुन्दरतम जो अन्यतम आकरशक वर्णा निनों ने किया था वो एक आखो देखा हाल ही वेक्ति कर सकता है तो कुछ लोग ने ये कहते हैं कि जन्म से अंधे थे और कुछ का वानना ये है कि जन्म से अंधे नहीं थे बलकि जीवन में आगी जाकर ये अंधे हुए थे प्रारंभ में सूर्दास आगरा के समिप गव घाट पर रहते थे वही उनकी भेट्षरी वलभा चारे से हुई और वे उनके शिश्य बन गए अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात ये है कि वलभा चारी जिसे मिलने से पहले सूर्दास जी की जो भक्ती थी वो दासे भाव की भक्ती थी अब भक्ति दासे भाव की भक्ति क्या होती है देखें मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ और फिर रिपीट करती हूँ कि भक्ति जो होती है वो तीन प्रकार की होती है दासे भाव की भक्ति माधुर्य भाव की भक्ति और सक्य भाव की भक्ति दासे भाव की भक्ति वो हो और अगर भगवान को अपना सखा अपना दोस्मान के भक्ति की जाती है तो वो सक्य भाव की भक्ति होती है तो हमारे जो ये कौन सूर्दाजी थे ये सूर्दाजी की भक्ति कैसी थी पहले दासे भाव की भक्ति थी अब दासे भाव की भक्ति अगर आप देखें तो उसका सर देखते हैं तो आप मीरा भाई को देखिए उन्होंने श्री कृष्णु का अपना पती मान करके भक्ति की थी उनकी अराधना की तियरा सरवस्व उन पर नियोच्छावर कर दिया था और कहा जाता है कि अंत में जब वो मृत्यों को प्राप्त हुईती तब वो उनके मुख मे समा गई थी ऐसे की बंदनती है ठीक है और सक्षे भाव की भक्ति देखें तो हमारी सूर्दास जी की जो भक्ति है वो सक्षे भाव की भक्ति मानी जाती उन्होंने कृष्णु को अपना सखा मान करके अपना सहयोगी मान करके उनकी भक्ति की है लेकिन ये उनकी सक्षे भा वल्लभाचारी से का हुई थी गव घाट पर हुई थी और यहीं परेनों ने उनसे दिक्षा ग्रहन की थी वल्लभाचारी ने उनको पुष्टी मार्ग में दिक्षित करके कृष्ण लीला के पद गाने का आदेश दिया था अब पुष्टी मार्ग क्या होता है पुष्टी मा आठ उबार उनकी पूजा की जाती है, शायन आरती होती है, मंगल आरती होती है, भोजन आरती होती है, इस प्रकार आठ प्रकार की आरती होती है और जो जन्वाश्प्री का जो उत्सव होता है जन्वाश्प्री का उत्सव भी वल्लभाचारी जी की ही देन है भक्ती के अंधर जो गीत होएं वो गीत भी कहा जाता है वल्लभाचारी जी के कारणी हमारी जो साहित ने हैं उसमें आए हमारे इतिहास में आए हैं तो भक्ती के अंदर पुष्टी मार्ग किसकी देन है वल्लाभाचारी जी की देन है वल्लाभाचारी जी के पुत्रते विठलना जी कौन थे विठलना जी जिनोंने सूर्दाजी की मृत्यू पर कहा था कि पुष्टी मार्ग वो जहाज जात है जाको कच्छू लेनो हो तो ले किया है जिसको कुछ लेना हो वो ले लीजिए तो सूर्दास जी की मृत्यू कब हुई थी गोवर्धन के निकट पार्सवरी ग्राव में 1584 इस्वी में इनकी मृत्यू हुई थी कुछ विद्वान इसका 1583 भी निधनिन का मानते है तो ये था सूर्दास जी का परीचे करेश्ण की जो बाल लीला है उनका बहुत ही सुन्दर वर्नन किया है और उनी लीलाओं में से दो लीलाओं का दो पदों का वर्नना आज हम करने जा रहे अगर सूर्दास जी की अब रचनाएं देखें तो उनकी तीन रचनाएं मानी जाते जिनमें साहित्यलहरी सूर सागर तो आज हम जो पद पढ़ने जारे सूरदास जी के उनमें दो पद मुक्यै करदो कि विद्वानो में मतबेद माने रहे है। सूर्दास जी की जन्वत इठी हैं जन्विस्थान की विशय में विद्वानों में मत्वेद है साहित्य लहरी जो की सूर्दास की रचना है की लिखी रचना मानी जाती है इसमें साहित्य लहरी की रचना काल के संबंध में निम्नपद मिलता है कि मुनिपुनि केरस लेख दसन गौरी नंद को लिखी सुवल समबत पेख इसका अर्थ समबत समबत 1607 इस्वी में माना गया है अत्यव सहित्य लहरी का रचना का समबत 1607 विक्रमी है इस ग्रंद से यह भी प्रमाइट मिलता है कि सूर के गुरु श्री वल्लभाचारी जी थे सूर्दास का जन्म समबत 1540 इस्वी के लगवर ठहता है क्योंकि वल्लभाचारी सूर्दास से 10 दिन बड़े थे और वल्लभाचारी जी का जन्म उक्त समबत की वैशाक कृष्ण एकदशी को हुआ था इसलिए सूर्दास के जन्मसिती वैशाक शुकला पंचमी समबत 1535 विक्रमी समीचीन जान पड़ती है अनेक प्रमाणों के आधार पर उनका मृत्यू समबत 1620 से 1670 के मध्ये स्विकार किया जाता है रामचंदर शुकली जी के अनुसार सूर्दास का जन्मसमबत 1540 विक्रमी के सन्निकड़ और मृत्यू समबत 1620 इस्वी के आसपास मानी जाती है रामचंदर शुकली जी का मत सर्वतं है यानि सर्वष्रिस्ड माना जाता है क्योंकि अगर आचारियों में अगर देखें तो authentic जो है वो किसका माना जाता है श्रीव गुरु वलभ स्तत्व सुनायो लीला बहिद बतायो सूर्दास जी ने जो कृष्ण जी की लीलाओं का वर्णन किया है सूर्दास की रचनाओं में जो कृष्ण से संबंदित प्रेम मिलता है वो किसकी देन है वलभाचारी जी की देन है वलभाचारी जी के ही माध्यम से किसने सूर्दास जी ने उनकी कृष्णी जी की सारी लीलाओं का वर्णन सुना और लीलाओं का वर्णन सुन करके उन्होंने जो पद लिखे उन्होंने जो रचना लिखी वो उनी के बताय अनुसार लिखी थी सूर्दास की आयू सूर सारावली के अनुसार उस समय सत्यासी वर्ष थी 84 वैश्णवन की वारता के आधार पर उनका जनू रुनकता अर्थवार रेणू का शेत्र वर्तमान जिला आगरा के अंतरकत हुआ था अब यह 84 वैश्णवन की वारता क्या है जो वलब जी के पुत्र थे कौन विठलनाथ जी विठलनाथ जी ने यह लिखिती पुस्तक 84 वैश्णवन की वारता इसके अंदर 84 जो शिश्य थे वैश्णव भक्त जो थे उनकी बारे में बताया गया है उनकी रचनाओं के बारे में सूर्दास जी वल्लबाचारी जी से इनकी भेट वहीं पर हुई थी और भावप्रकाश में सूर का जन इस्थान सीही नामक ग्राउं बताया गया है वे सारसत भ्रहमन थे और जन्म के अंदे थे इस बात का हमें कोई पुष्ट जो प्रमाण है वो नहीं मिलता है आइने अगबरी में तता मुत खबूत तवारिक्र के अनुसार तूर्दास को अगबर के दरवारी संगितग्यों में भी माना है अब ये बात कि क्या सूर्दास जन्म से अंदे थे इस बात पे भी मत्वेद है सूर्दास श्री नात की संस्कृत द्वारता मनिपाला श्री हरी दायकृत भाव प्रकाश सिगोपुलनाथ की निजवारता आधी ग्रंतों के आधार पर जन्व से अंधे माने गए हैं लेकिन राधा कृष्णी के रूप सौंदरे का सजीव चित्रन और नाना रंगों का वर्णन सुक्ष्म परिय विक्षन शीरता आधी गुणों के कारण अ मतलब उच्च कोटी का है इतना सर्वश्रिष्ट है कि कोई भी उनके जन्वांद होने पर शक मैसूस करता है आगे भिटते हैं सूर्दास जी की द्वारा रचित पांच ग्रंथ पाने गए हैं पहला सूर सागर जो सूर्दास जी की प्रसिद्धी का प्रमुख ग्रंथ माना जाता है आधार माना जाता है इसमें सवा लाख पत संग्रहित थे लेकिन अब साथ से आठ हजार पत ही मिलते हैं सूर सारा वली साहती लेरी साहती लेरी मन के कूठ पद संक्लित है इसके लावा नल दम्यंती और विहलो भी इनके प्रमुक रचना मानी गई है लेकिन अगर आप अन्य पुस्तकों में देखेंगे और कहीं देखेंगे तो आपको ये तीन रचना ही मिलेंगी इन दोरों का लिलाओं का वर्णन किया गया है वात्तलिय रश से ओध प्रोतिस रचना में इस पद में आपको कृष्ण जी की शरारतों का कृष्ण जी की गुसा होने का कृष्ण जी के मतलब मा है आप देखेंगे घर में हमेरे छोटे बच्चों होते हैं छोटे बच्चों को हम कोई ना क कहा कि बेटा दूद पीना चाहिए, दूद पीने से चोटी लंबी हो जाती है, और चोटी लंबी कैसे होईगी, आप रोज दूद पीओगे, आप बालों को साबन से नहलाओगे, तो आपकी जो चोटी है वो बलराम जितनी लंबी हो जाएगी और जमीन पर फैल जाएगी, त उसको जूटे बाते बता करके उसे दूद पिलाया, लेकिन एक दिन कृष्ण जी को भी गुस्सा आ गया, गुस्सा आ करके मा के बासा के मुलते है, मा तुमने कहा था कि दूद पीने से चोटी बढ़ी हो जाती है, लेकिन मेरी चोटी तो इतनी की इतनी है, ये तो बढ़ी न तू जो कहती बल बेनी जियों हुए हैं लांबी मोटी काड़त गुहत नहावत जैह नागनी सों भी लोटी काचो दूध पियावत पची पची देती ना माखन रोटी सूरज चिर जीवो दव भाईया हरी हलदर की जोटी अब यहाँ पर सूरज जी ने वर्णन किया है कि कृष्ण जी गुसा हो गए और गुसा हो करके मा के पास आए मा के पास आकर के वो बोलते हैं मैया यह चोटी कब बढ़ेगी किती बार मुझे कितनी बार तुमने दूध पिला दिया मैंना अनेकों बार दूध पिलिया लेकिन यह आज भी छोटी की छोटी ही है यह बड़ी ही नहीं है तू तो कहती बल बेनी जो है वे लामी मोटी तू तो कहती थी कि यह खूब लंबी हो जाएगी दूध भी नसे लेकिन यह तो छोटी की छोटी है यह लंबी भी हो जाएगी और मोटी भी हो जाएगी कारत गुवत नहावत जैसे इसमें एक तंगी करेंगे इसको नहलाएंगे नागिन सूभ ही लोटी तो ये नागिन की जैसी लंबी और मोटी हो जाएगी काली नागिन का प्रतीक लिया है जिसे काली नागिन मोटी होती है काली होती है वैसे ही आपकी जो चोटी है वो भी दूद पीने से का जाली और मोटी हो जाएगी कांचो दूध प्यावत् पचपची कि तु कच्छ श्याद में पिलाते हुए मैं को रोज रोची मैं परिशान हो गया हूं- 그렇죠 तो म्हें माखिन रोटी भी नहीं देती हो सूर्चिर जीवो दुफिया अब सूर्दाज जियां वर्णन कर रहे हैं सूर्दाज जी अपनी भावना वेक्ट कर रहे हैं और मैया के माध्यम से वेक्ट कर रहे हैं मैया इशोदा के माध्यम से वेक्ट कर रहे हैं मैया हलधर हलधर यानी भलराम जी हल को धारण करने वाले और हरी हरी यानी भगवान कृष्ण की मैया कहती है कि मेरे दोनों बेटे हरी और हलधर की जोड़ी हमेशा चिरंजी भी रहे लंबी आयू वाली हो हरी और हलधर हरी यानी कृष्ण भगवान और भलधर यानी भलराम तो दौनों को साथ में खेलता खाते हैं दे करमिया इशोदा उनकी भलाईयां ले रही है और मन हे मन मुझे आशिर्वा दे रही है कि ये इन दौनों की जोड़ी हमेशा खुश रहे चिरंजी भी रहे आगे भरते हैं अब जो काना है वो घर को छोड़ करके का निकल गया है बाहर निकल गया है गलियों में जाकर के वो हर घर में चोरी किया करते हैं चुप चुपके मांखन खाया करते हैं तो उनकी इनी शरारतों से परिशान होंके एक ग्वालन मैया के पास आती है और मैया को आकर के कृष्णी जी की शिकायत करती है अब ग्वालन यहापे आके तंजी कस रही है क्या केरी है कि देखो कि तेरा लाज जो है क्रिश्ण जो है उसने मेरा माखन खाया है दुपहरी दिवस जाने कर सुनो कि दुपहरी के टाइम में वो दुपहरी का टाइम जान करके घर में कोई नहीं ता सुने घर को देख करके क्या के रिए धूंटे धंडोरी आप है हो धूंता धकोंसा आ गया नि धूंते धूंते सुने घरों को धूंते धूंते वो मेरे घर म उनको भी सात में खिलाया उखल चडी सीके को ले न ओखली होती है सिसके अंदर अनाज 3 कड़ा जाता वह बहुत लंबी अ करती थी उखल ुखल क्या होता है रिछी जिसके अंदर धान कोटा जाता थी बहुत बड़ी-बड़ी हुआ करती थी पहले तो सारे दोस्तों ने कृष्ण जी ने बल्राम जी ने सुदामा जी ने मिलके क्या-क्या उस ओखली को लाए उस ओखली पे चड़े और ओखली पे चड़के चीके पर रखी वी मट्की जो माकम से भरी वी थी पहले ऊपर डोरी बांद करके रस्ती बांद करके मट्कियों को लटका दिया जाता था कि बिल्ली उन तक ना पहुंच सके पर यहां तो कृष्ण भगवान इतने नटकरते इतने शरार्टी थे कि वह ओखली पे चड़ते हैं ओखली पे चड़के चीका उतारते हैं चीके पर से मट्की उतारक दूध कि घी की मखहन की हमें दिन प्रति दिन खती हो रही है हानी हो ये तौटा कोने ढगलायो यह तुमारे बेटे को कौन सा तरीका है हमेज़ो समझ में नहीं आया सूर siyaam को हटकी न राखे अब वो ग्वालन सूरदास की सूरदास की माधिम से मैया को क्या शगयत कर रह तुम श्याम को हटकी, यानि ड़ा धंका कर उनको डाट करके नहीं रखती हो, पूत ते ही पूत अनोख हो जायो, कि तुमने ही special बेटा जन्मा है क्या, तुमने ही अनोखा बेटा जन्मा है क्या, जो सारे गाउं के बच्चों को ले करके हर घर में चूरी किया फृता है, अर् सारे सूर्दास के पद, फिर भी लेंगे आप से, नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद,